Welcome to Steno Dictation. Dictation पाँच सेकंड बाद शुरू होगा। रेडी स्टार्ट। भारत चीन सीमा विवाद इन दिनों सुर्खियों में है। दोनों देशों के बीच सीमा का यह विवाद इस समय पूरी दुनिया का बड़ा मुद्दा बना हुआ है। दोनों ओर की सेनाएँ सीमा पर अपने अपने इलाके में घुसपैठ रोकने का दावा कर रही हैं। दोनों देशों में यह राजनीति व प्रशासनिक मसला बन गया है। इस तनाव पर सभी की नज़र है। दरअसल कोविड के इस दौर में चीन का इस तरह से सीमा विवाद को खड़ा करना कोविड के लिए उस पर उठती अंगुलियों से ध्यान भटकाने के तौर पर भी देखा जा रहा है। हालाँकि हमारे लिए यह मुद्दा सिर्फ ध्यान भटकाने जैसा नहीं कहा जा सकता, इसलिए तनाव के बीच बातचीत से हल निकालने की कोशिशें भी जारी हैं। लद्दाख इलाके में शुरू हुए इस सीमा विवाद में बातचीत का दौर जारी है। दोनों ओर से दावा किया गया है कि बातचीत सौहार्दपूर्ण रही है। इसके सकारात्मक संकेत भी दिख रहे हैं। दावा किया जा रहा है कि दोनों तरफ से सेनाएँ सीमा से पीछे हटी हैं। हालाँकि दोनों देशों की बातचीत बहुत जल्दी कोई दूरगामी हल निकाल लेगी, इसकी उम्मीद बहुत ज़्यादा नहीं है। दरअसल उत्तर में हिमालय को एक अघोषित सीमा के तौर पर देखा जाता रहा है। यही वजह है कि यहाँ पर लाइन ऑफ कंट्रोल नहीं बल्कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल की बात होती है।
एक वक्त यह इलाका इतना दुर्गम था कि यहाँ खच्चर के सहारे भी चलना मुश्किल था। वहाँ पर आज सड़क व रेल लाइनों का विस्तार हो रहा है। ऐसे में दोनों ओर से ज़्यादा से ज़्यादा इलाके पर दावा किया जा रहा है। यही विवाद की असली वजह भी है। जिस एलएसी पर इलाके की शांति टिकी हुई थी, उसे चीन अब मानने को तैयार नहीं है। वह उससे आगे तक अपनी ज़मीन होने का दावा कर रहा है। पैरा चेंज। यह कोई पहला मौका नहीं है जब चीन ने साथ हमारा सीमा विवाद शुरू हुआ हो। आज़ादी के बाद से पाकिस्तान और चीन दोनों के साथ हमें सीमा विवाद झेलना पड़ा है। पाकिस्तान की ओर से काफ़ी हद तक हम लाइन ऑफ कंट्रोल एल बनाने में कामयाब रहे हैं, लेकिन हिमालय की तलहटी में यह अभी संभव नहीं हो पाया। यही वजह है कि आए दिन चीन इस इलाके में नए नए सीमा विवाद को जन्म देता है। यह विवाद न केवल दोनों देशों की राजनीति को प्रभावित करता है, बल्कि पूरी दुनिया का ध्यान आकर्षित करता है। परमाणु संपन्न दोनों राष्ट्रों के बीच छोटे छोटे तनाव को भी पूरी दुनिया बड़े खतरे के तौर पर देखती है। दुनिया अभी कोविड की भयावह चपेट में है। पूरी अर्थव्यवस्था मुश्किल दौर से गुजर रही है। ऐसे में भारत चीन भी इस विवाद को बड़ा बनाने से परहेज ही करेंगे। सीमा से पीछे हटने के पीछे दोनों देशों के ऊपर कहीं न कहीं यह दबाव भी होगा कि वह कैसे इसका हल शक्ति प्रदर्शन के बजाय कूटनीति और सैन्य बातचीत के ज़रिए निकालें। बेहतर हो कि चीन भी इस मुश्किल वक्त में नए तनाव को खड़ा करने की बजाय इस तरह के मामलों को कूटनीति और बातचीत के रास्तों से ही सुलझाए। यही समय देश और पूरी दुनिया की ज़रूरत है। स्टॉप।